दोस्तों नमस्कार, Sir Kailash Vishwakarma YouTube channel में आपका स्वागत करता हूं। और आज मैं बात करने वाला हूं बाल विकास में बाल अपराध की। और आज का हमारा टॉपिक जो है वह आप समझते हैं कि ये हमारे सिलेबस प्राथमिक परीक्षा के अकॉर्डिंग है। तो दोस्तों बाल अपराध क्या है? बाल अपराध जो है तो सामाजिक जो व्यवस्था है उसको बनाए रखने के लिए हमारे भी कुछ कानून होते हैं और इन कानूनों का पालन करना सबके लिए ज़रूरी होता है, अनिवार्य होता है, चाहे वह बड़े व्यक्ति हो या बालक हो। ये बात आप जानते हैं कि छोटे हो बड़े हो सभी के लिए उन कानूनों का पालन करना ज़रूरी होता है। और यदि बड़े व्यक्ति उन कानूनों को तोड़ते हैं, उनकी अवहेलना करते हैं और करने के बाद समाज विरोधी काम करते हैं तो उसका कार्य अपराध यानी हम क्राइम जिसे कहते हैं उसे हम क्राइम कहेंगे। यदि बालक या किशोर जो बच्चे हैं या किशोर हैं वो इस प्रकार का कोई काम करते हैं तो उस काम को हम बाल अपराध या किशोर अपराध कहेंगे या कहा जाता है। तो विभिन्न जो देश हैं उनमें बाल अपराधियों की जो न्यूनतम और उच्चतम आयु बनाई गई है वो भिन्न भिन्न है। भारत में उसी बाल या किशोर की का समाज विरोधी कार्य जो है अपराध माना जाता है, जिसकी आयु सात वर्ष और अधिकतम आयु सोलह वर्ष की होती है, अर्थात कम से कम जिसकी सात वर्ष होती है और अधिक से अधिक सोलह वर्ष होती है। ऐसा बच्चा यदि कोई अपराध कर देता है तो उसे हम बाल अपराध कहते हैं। गुड के अनुसार हम बात करेंगे, कोई भी जो बालक है जिसका व्यवहार सामान्य सामाजिक व्यवहार से इतना मिल जाए, जो सामान्य व्यवहार है सामाजिक व्यवहार है उससे इतना मिल जाए कि उसे समाज विरोधी कहा जा सके, अर्थात हम उसे समाज विरोधी कहेंगे तो उसे अप, बाल अपराधी वही व्यक्ति होता है। स्किनर के अनुसार कि बाल अपराध की परिभाषा किसी कानून के उस उल्लंघन के रूप में की जाती है, अर्थात कानून का जो उल्लंघन है उसे ही हम परिभाषा के रूप में दे सकते हैं जो किसी वयस्क द्वारा किए जाने पर अपराध होता है। कोई वयस्क बड़ा व्यक्ति कोई यदि अपराध कर देता है उसे हम अपराध कहते हैं। वही बच्चे ने अपराध किया, उल्लंघन किया तो उसे हम बाल अपराध कहेंगे। क्लासमियर व गुडविन के अनुसार कि बाल अपराधी वह बालक है या युवक होता है जो बार बार उन कार्यों को करता है, बार बार करता है जो अपराधों के रूप में दंडनीय होता है, सजा के लिए होता है। बाल अपराध के स्वरूप की बात करेंगे कि चोरी करना, झूठ बोलना, नशा करना, जेब काटना, झगड़ना, चुनौती देना, सिगरेट पीना, व्यभिचार करना, तोड़फोड़ करना, दूसरों पर आक्रमण करना, विद्यालय से भाग जाना, अपराधियों के साथ रहना, कक्षा में देर से आना, छोटे बालकों को तंग करना, बड़ों के विरुद्ध विद्रोह करना, दिन और रात में निरुद्देश्य घूमना, बस और रेल में टिकट यात्रा करना, दीवारों पर उचित या अनुचित बातें लिख देना, जुए के अड्डों और शराब खानों में आना जाना, माता पिता की आज्ञा के बिना घर से गायब हो जाना, सड़क पर चलते समय उस पर चलने के नियमों का पालन न करना, ये सब जो आएंगे वो बाल अपराध के स्वरूप में आएंगे, उनके रूप हैं। तो बाल अपराध के क्या कारण है, इस पर हम बात करते हैं कि सामाजिक समस्या के रूप में बाल अपराध में जो हम देख रहे हैं कि धीरे धीरे इसमें वृद्धि होती जा रही है और इसीलिए delinquency as a social problem appears to be the increase. इसके कारण जो है उनकी बात करेंगे तो पहला है अनुवांशिक कारण इसका हो सकता है। अनुवांशिक कारण, अनुवांशिकता पर हमने वीडियो ही बनाया है, यदि आपने नहीं देखा तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो अनुवांशिक कारण में पहला हम देखते हैं अपराधी प्रवृत्ति। जो अनेक वैज्ञानिक हैं उनका मत है कि जो बाल अपराधियों का जन्म होता है, बाल अपराध करने वाले जो बच्चे होते हैं उनका जो जन्म होता है वह कुछ मनोवैज्ञानिक ने अपने अन्वेषणों से सिद्ध किया है। जो अन्वेषण किया है उससे सिद्ध किया है कि बालकों को अपराधी प्रवृत्ति अपने माता-पिता के वंशानुक्रम द्वारा प्राप्त होती। माता और पिता का जो वंश है, वंशानुक्रम है, माता-पिता से प्राप्त होती, सीधी सी बात ये अपराधी प्रवृत्ति। दूसरा हम देखते हैं गुणसूत्र, उत्पादक गुणसूत्र की बात करते हैं कि व्यक्ति में साधारण दो प्रकार के उत्पादक गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। स्त्रियों में एक्स एक्स और पुरुषों में एक्स वाई। असाधारण दशाओं में कुछ स्त्रियों में केवल एक्स, असाधारण दशा की बात की जा रही है, सिंगल एक्स, जबकि में सामान्य में एक्स एक्स गुणसूत्र होते हैं और पुरुषों में एक्स वाई वाई गुणसूत्र होते हैं। ये असाधारण की बात है। यदि यहाँ पर सिंगल एक्स हो जाए और पुरुषों में एक्स वाई में एक वाई एक्स्ट्रा लग जाए तो इन्हें हम असाधारण कहेंगे। ऐसे मनुष्य बाल अपराधियों को जन्म देते हैं। दूसरा हम खा नंबर देखते हैं, शारीरिक इसका कारण क्या है। शारीरिक दोष की बात भी होती है। बालक के शारीरिक दोष उसके तिरस्कार के कारण बन जाते हैं, उसका हम तिरस्कार करते हैं, अपमान करते हैं हमेशा, इस कारण तिरस्कार से उसके आत्मसम्मान को ठेस पहुंचती है और जिसके कारण वह तिरस्कार का बदला लेने के लिए दूसरों को कष्ट देने और सताने का अपराध करने लगता है। मनोवैज्ञानिक ने इसका एक उदाहरण दिया है, बालक की आंखें कमजोर थी और वह पढ़ नहीं सकता था। दूसरे लड़के उसका मजाक उड़ाते थे, उससे उसके आत्मसम्मान को चोट लगती थी। अतः उसने चश्मा लगाने वाले लड़कों के चश्मे चुराने आरंभ कर दिए। जो लड़के चश्मा लगाते थे उनके चश्मा वो चुराने लगे। पहले तो उसने ऐसा उनको तंग करने के लिए किया, पर धीरे-धीरे उसको चोरी करने की लत पड़ गई, फिर इसके कारण करने लगा। यौनांगों का तीव्र विकास भी ये कारण हो सकता है। जिन बालकों और बालिकाओं के यौनांगों का तीव्र विकास होता है वे अनेक प्रकार से काम संबंधी अपराध करने लगते हैं, जैसे हस्तमैथुन और सम या विषम लिंग के व्यक्तियों से संभोग, इस प्रकार के काम करने लगते हैं। मनोवैज्ञानिक कारण भी हो सकते हैं इसके। मानसिक रोग, जैसे बालकों के मानसिक रोग उनके अपराधी बनने के लिए उत्तरदायी होते हैं और इन रोगों से ग्रस्त जो बालक हैं उनमें मानसिक तनाव होगा, विचार शून्यता होगी, असंतुलन या अंतर्द्वंद उत्पन्न हो जाता है। ऐसी दशा में वे अपना आत्मनियंत्रण खोने के कारण अपराध कर बैठते हैं। ग्रंथियों के कारण भी ये समस्या आती बाल अपराध की कि जिस बालक में ग्रंथियों का निर्माण हो जाता है वह थोड़े बहुत समय के बाद कोई ना कोई अपराध करने लगता है, जैसे विमाता ग्रंथि या हीन भावना की ग्रंथि। नाम याद रखना, विमाता ग्रंथि को ही हम कहते हैं हीन भावना ग्रंथि। उसमें प्रतिशोध की भावना उत्पन्न करके उससे कोई भी असामाजिक कार्य करवा सकती है। ये I am P है, इसे याद रखना, विमाता ग्रंथि या हीन भावना की ग्रंथि। संवेगात्मक असंतुलन की यहाँ पे बात करेंगे कि बाल अपराध के कारण में कारणों में यह सबसे अधिक महत्वपूर्ण माना जाता संवेगात्मक असंतुलन, क्योंकि संवेगात्मक असुरक्षा, हीनता की भावना, प्रेम और सहानुभूति का अभाव तथा कठोर अनुशासन के प्रति पूर्ण समर्पण न केवल बालक के व्यवहार और व्यक्तित्व को असमायोजित कर देता है, वरन उसे अपराध करने की भी प्रेरणा देता है कि अपराध कैसे करें, ये भी प्रेरणा मिलने लगती है। हीली और ब्रूनर ने अपने अध्ययन में पाया है कि इक्यानवे प्रतिशत जो अपराधी होते हैं वे संवेगात्मक अस्थिरता थी उनमें, ऐसे मिले हैं इनको प्रयोग करने पर। घ नंबर, पारिवारिक पर्यावरण की भी पृष्ठभूमि होती है अपराध में, भग्न परिवार की जैसे, और भग्न परिवार से आशय क्या है, ऐसे परिवार से जहां पारिवारिक संबंध टूट चुके होते हैं, अर्थात तलाक, पृथक्करण, माता-पिता की मृत्यु या फिर निरंतर अनुपस्थित आदि इनके मुख्य कारण है। और इन परिवारों में बालकों पर किसी का नियंत्रण नहीं होता है, इससे वे बुरी संकट में पड़ जाते हैं और अपराध करने लगते हैं। अनैतिक परिवार, जिन बालकों के माता-पिता भाई बहन या परिवार के अन्य सदस्य चोरी, जुआ, शराबी और व्याभिचारी होते हैं, वे बालक भी अपराधी बन जाते हैं क्योंकि वो वैसा देखते हैं। ऐसे बालक बहुत कम होते हैं जो अपने माता पिता को अपराध करते देखकर स्वयं अपराधी वृत्ति की ओर प्रवृत्त नहीं होते, ऐसे बहुत कम होते। मिस इलियट ने स्लेटन फार्म की अपराधी लड़कियों का अध्ययन किया और यह पाया उनने कि उनमें से 67 परसेंट लड़कियाँ अनैतिक परिवार की थी, ये उनने पाया है। इसमें पारिवारिक निर्धनता भी अपराधी बनने के लिए बहुत महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि अत्यधिक निर्धन परिवार के जो बालक होते हैं उनको आरंभ से ही खाने की वस्तु की चोरी करना या भीख मांगने की के लिए बाध्य होना पड़ता है। कुछ परिवार ऐसे होते हैं जिनमें बालकों और बालिकाओं को भोजन तो मिल जाता है, पर धन का अभाव होने के कारण उनकी इच्छाएँ पूर्ण नहीं होती है। बालक उससे क्या काम करता, पान, सिगरेट, सिनेमा आदि के लिए बालिकाएँ साज श्रृंगार के लिए धन चाहती है कि हमें चाहिए। बालक चाहता है पान, सिगरेट, सिनेमा के लिए पैसे हो, बालिकाएँ श्रृंगार के लिए, साज श्रृंगार के लिए पैसे चाहती है। तो इससे बालक चोरी और बालिकाएँ व्याभिचार करके धन प्राप्त करने लगती है। अच्छा, तिरस्कृत बच्चे की बात करेंगे, जो बच्चे माता पिता का द्वारा तिरस्कृत होते हैं, यानी माता पिता तिरस्कार कर देते हैं, वे अपराध की ओर बढ़ जाते हैं, अग्रसर हो जाते हैं। इस तिरस्कार का मुख्य कारण सौतेले माता पिता का होना माना जाता है। जो सौतेले माता पिता है वो ऐसा करते हैं। इन तिरस्कृत बच्चों को माता पिता के प्यार के स्थान पर गालियों में, गलियों में घूमने वाले आवारा लोग, जो गली में घूमते हैं, उन वो ऐसे आवारा लोग का प्यार मिलता है और वे कुछ समय के बाद उनके द्वारा बताए हुए अपराध के कार्यों को करने लगते हैं, क्योंकि गली में घूमने वाले जैसा काम बताएँगे वैसा करने लगेंगे। बच्चों के प्रति दुर्व्यवहार की बात करेंगे, जो बाल अपराध का सबसे महत्वपूर्ण कारण परिवार के दुर्व्यवहार का अनुभव किया जाता है कि उनके परिवार में जो दुर्व्यवहार हो रहा है उसके कारण ही बच्चे हो जाते हैं। ये यदि बालक को परिवार में बड़े व्यक्ति द्वारा सदैव डांटा या मारा जाता है, दोष निकाला जाता है और आलोचना की जाती है, तो वह अत्यधिक उदासीन और चिंताग्रस्त हो जाते हैं। वह परिवार से समायोजन करने का प्रयास करता है। जब वह ऐसा करने में असफल हो जाता है तो विद्रोह कर उठता है और असामाजिक कार्य करने लगता है, जैसे विद्यालय से भाग जाना, घर से रुपए और आभूषण लेकर गायब हो जाना, इस टाइप के काम करने लगते हैं। विद्यालय की दोषपूर्ण परिस्थितियाँ भी बहुत मायने रखती है इन बच्चों के लिए कि बालक की जो दोषपूर्ण परिस्थितियां अपराधी बनाने में सहायक कैसे होती, इसकी बात करेंगे कि विद्यालय के जो आसपास का दूषित वातावरण है उसके कारण बच्चों पर प्रभाव पड़ता है। खेल तथा मनोरंजन के साधनों का अभाव होता है विद्यालय में, इनका कारण उन्हें बच्चों को उस ओर ले जाता अपराधी प्रवृत्ति की ओर। दोषपूर्ण पाठ्यक्रम है, इसके कारण बच्चे अपराधी प्रवृत्ति की ओर जाते हैं। अरुचिकर शिक्षण पद्धति होती है हमारी, आप जानते हैं। विद्यालय का गलत अनुशासन भी यदि हो तो भी बच्चे दूसरी ओर आकर्षित हो जाएंगे। और बच्चों जो अध्यापक और प्रधान अध्यापक के मध्य यदि झगड़े हो रहे हैं तो बच्चे भी देखते हैं तो वो भी अपराधी बनने लगते हैं। विद्यालय में सांप्रदायिक भावना है यदि तो भी बच्चों में बुरा प्रभाव पड़ेगा। धार्मिक और यौन शिक्षा का अभाव है, क्योंकि यहाँ पे दिया नहीं जाता और करके बच्चे अपराधी निकलने लगते हैं। शिक्षा का कठोर व्यवहार जो है यह भी बच्चों को अपराधी प्रवृत्ति की ओर ले जाता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। यदि आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।